अभी अभी जो संदेश आप सुनने वाले हैं उसे अर्ल नाइटेंगल ने 1956 में लिखा था और रिकॉर्ड किया था। भोगने के लिए होता है जबकि अन्य लोग उसके अपने परिवार के ही तरह जिंदगी भर बस जीवित रहने के लिए जूचते रहते हैं। जब बड़े बुजर्गों से उसे अपने सवाल का जवाब नहीं मिला तो उसने जो कुछ मिल जाए पढ़ना शुरू कर दिया। य एक शनिवार की सुबर उसकी अनुपस्थिती में सेल्समैनों के एक छोटे समों के बीच उसका रिकॉर्डेट संदेश सुनवाया गया। जब अर्ल लोट कर वापस आया तो उसे मालूम हुआ कि उसकी संदेश का उन लोगों पर ऐसा जादु भरा असर हुआ है कि वे अप अपने रिकॉर्ड के कई प्रतियां बनवाई। अर्ल के आश्चरे का ठिकाना नहीं रहा जब बिना किसी विग्यापन, प्रचार या मार्केटिंग के बहुत ही थोड़ी समय में उस संदेश की 10 लाग प्रतियां बिख गई। अर्ल को स्वर्ण रिकॉर्ड मिला। अपने इस्थापित हुआ। और चोकि अर्ल ने सरवातिक आश्चरजनत रहसे का सच्चा अर्थ धोंड निकाला था, जिससे किसी के जीवन की उपलब्धियां निर्धारित होती हैं, वे स्वयम भी अपनी घोर निर्धनता से उपर उठकर घर-घर का एक जाना पहचाना नाम बन गए। दूर दरास के देशों में उनकी ख्याती थैली, उनका दैनिक रेडियो कारिक्रम हमारी बदलती दुनिया, दुनिया का सबसे बड़ा प्रायोजन वाला रेडियो प्रोग्राम बन गया, जिससे देश विदेश में सुना जाने लगा। मैं डायना नाइटेंगिल हूँ, 1989 में अपने पती के म्रत्यों के बाद से मैं लगातार कोशिश करती रही कि दुनिया को प्रेरित और रोमांचित कर देने वाले अरल के धेरु संदेश नए से नए प्रभावशाली परिकों से कोने कोने तक पहुँचाए जाएं। आज व्यक्तिकत विकास उद्योग काफी विस्त्रित हो चुका है, लिकिन आज भी दुनिया घर के लोग सरवाथिक आश्चेरेजनक रहसी को एक ऐसा संदेश मानते हैं, जिसने उनके जीवन को सबसी ज्यादा प्रभावित किया है। अर्ल ने अपने जीवन काल के पिछले 32 वर्षों में सरवाथिक आश्चेरेजनक रहसी को बदलते समय के साथ कई बार संशोथित किया। इन परिवर्तनों की कारण और इनके बावजूद मेरा विश्वास है कि आप इस मूल रिकॉर्डिंग के एतिहासिक महत्व की सराहना करेंगे। जब आप सुनेंगे तब निश्चित तोर पर गौर करेंगे कि ये संदेश आज भी उतना ही सही, उतना ही किम्ती और उतना ही महत्वपूर्ण है जितना कभी उस समय था। तो अब मैं आप सब को आमंत्रत करती हूँ कि आप आराम से बैठ जाएं और अर्ल नाइटिंगल के इस मूल रिकॉर्डिंग सरवाथिक आश्चरजनक रहसे का आनन्द उठाएं। मैं आपको बताना चाहूँगा कि इस दुनिया का सबसे आश्चरजनक रहसे क्या है इस बात को अभी बहुत लंबा समय नहीं गुजरा है कि महान चिकटसक और नोबेल पुरसकार विजेटा अलबर्ट स्विल्जर से लंदन में एक इंट्रव्यू के दोरान किसी रिपोर् और आज मैं भी इसी के बारे में आप से बात करना चाहता हूँ आज हम एक सुनहरे युग में रह रहे हैं ये वो दौर है जिसके लिए आपनी हजारों वर्षों से सपने देख रहा था और महनत कर रहा था लेकिन जब आज ये दौर हमें उपलब्द हो गया है तो हमने इस लोगों को लेते हैं जिन्होंने 25 वर्ष की ओमर में अपने कैरियर की शुरूआत की। क्या आपको अनमान है कि 65 वर्ष की ओमर तक पहुंशते पहुंशते इन के साथ क्या होगा? 25 की उवर में शुरुआत करते हुए इन सब का विश्वास है कि ये कामियाब होंगे यदि आप इन में से किसी से भी पूछें कि क्या आप कामियाब होना चाहते हैं तो वो कहेगा नश्यत तोर पर और आपने गोर भी किया होगा कि उसकी आँखों में जीवन के प्रते एक उत्सुकता एक जिग्यासा है आँखों में खास तरह की चमक और हावभाव में एक स्पष्ट दृरता है और जीवन उसके सामने एक खूबसूरत एक रोचक अभियान की तरह होगा लेकिन 65 वर्ष की उम्र आते आते जानते हैं क्या होगा 65 वर्ष की उम्र तक उन में से एक अमीर बन गया होगा चार आर्थिक रूप से आत्म निर्भर हो चुके होंगे इस उमर में भी काम कर रहे होंगे और बाकी नब्बे टूट चुके होंगे अब जरा एक पल सोचिए, सौ लोगों में से सिर्फ पांच किसी इस तर तक पहुँच सके इतने ज्यादा नाकाम क्यों रहे, उस चमक, उस चंगारी का क्या हुआ, जो पचीस वर्ष के उमर में उनके भीतर थी वे सपने वे उमीदें वे योजनाएं क्या हुई, आदमी जो करना चाहता है और जो कर पाता है उसके बीच इतना बड़ा अंतर क्यों है जब हम ये कहते हैं कि सिर्फ पांच प्रतिशत ने सफलता हासिल की, तो हमें सफलता को सपष्ट भी करना होगा और ये है सफलता की परिभाशा सफलता का अर्थ है किसी महान लक्ष को सपष्ट नरधारित कर उस दिशा में आगे पढ़ना अगर एक आदमी पहले से नरधारित लक्ष की दिशा में कांग कर रहा है और जानता है कि वो कहां जा रहा है और कहां उसे जाना है तो वही आदमी सफल है यदि वो ऐसा नहीं कर रहा है तो वो असफल है यानि सफलता निर्धारित लक्ष को समस्ते हुए उस दिशा में आगे बढ़ना है महान मनोवग्यानिक रोलो में ने एक अदभूत किताब लिखी है मनुष्व की स्वेम की खोच इस पुस्तक में उने कहा है हमारे समाज में साहस और होसले की विपरीत चीज कायरता नहीं है बलकि ये है अनरूपता आज हमारे सामने जो सबसे बड़ी मुसीबत है वो है अनरूपता यानि बिना सोचे समझे भीड़ के अनरूप चलने की मनस्त थे अधितांस लोग वैसा ही कर रहे हैं जैसा दूसरे कर रहे हैं ये जाने समझे बगए कि क्यों लगबक साथ वज़ की उम्र से हम पढ़ना शुरू कर देते हैं पचीस के होते होते हम रोजी रोटी कमाना शुरू कर देते हैं साथ ही परिवार की देखभाल भी लेकिन 65 वज़ की उम्र का होने पर भी हम ये नहीं सीख पाते कि आर्थिक रूप से आत्म निर्भर और निश्चन्द कैसे हुआ चाहे क्यों इसलिए कि हम बस औरों की लीग पर चलते हैं और मुश्किल यही है कि हम समाज के उस बड़े और गलत प्रतिशत का अनुकरन कर रहे हैं यानि उन 95 प्रतिशत का जो काम्याप नहीं हुए अब सवाल यह है कि ये लोग इतनी बड़ी संख्या में लोग औरों की नकल क्यों करते हैं इसका उत्तरवे भी नहीं जानते इन लोगों का विश्वास है कि परिस्थतियों ने उनका जीवन एक सांचे में गढ़ दिया है ऐसे लोग बाहर से बाहरी शक्तियों से नरदेशत होने बाले लोग है एक बार बहुत सारे कामकाजी लोगों पर एक सर्वे किया किया और उनसे ये सवाल पूछे गए कि आप काम क्यों करते हैं सुबर सवेरे क्यों उठते हैं बीस में से उननीस लोगों के पास इसका कोई कारण नहीं था यदि आप उनसे पूछें तो वे कहेंगे सभी लोग सवेरे उठकर काम पर निकल जाते हैं और यही कारण था कि वे इसे करते थे क्योंकि बाकी लोग भी ऐसा ही कर रहे हैं अब हम सफलता की अपनी परिभाशा पर वापस चलें सफल कौन होता है सिर्फ वही आदमी जो अपना लक्षे सपच्ट कर फिर उसकी तरफ आगे बढ़ता है ऐसा आदमी कहता है मुझे जीवन में ये बनना है और फिर उस दशा में काम शुरू करता है मैं आपको बताता हूँ कि सफल लोग कौन है वो स्कूल टीचर सफल है जो बच्चों को इसलिए पढ़ा रही है क्योंकि वो यही करना चाहती थी वो औरत अपने जीवन में सफल है जो एक पतनी और एक मा है क्योंकि वो पतनी और माही बनना चाहती थी और वो अपनी जब्मदारी अच्छी तरह निभावी रही है वो कोने का गैस स्टेशन चलाने वाला आदमी सफल है क्योंकि उसने यही पेशा अपनाने का लक्ष नरधारित किया था वो सेल्समेन कामयाब है जो एक टॉप सेल्समेन बनना चाहता है और इसी उद्देश से अपना व्यवशाय जमाता है हर वो आदमी सफल है जो पहले से अपना सोचा और नरधारित काम काफी सोच विचार कर कर रहा है क्योंकि यह वही काम है जिसे उसने सोच विचार कर करने का फैसला किया था लेकिन 20 में से सिर्फ एक आदमी ही ऐसा कर पाता है और किसी से कोई प्रतिसपर्धा करने की जगे हमें स्वैम अपना कुछ मौलिक स्रिजद और स्थापित करना है लगभग 20 शालों तक मैं उस कुझी की खोश करता रहा जिससे आदमी के आने वाले कल के बारे में पहले से सब कुछ मनमाफिक निर्धारित किया जा सके क्या ऐसी कोई कुझी है मैं जानना चाहता हूँ जिससे भविश्य के बारे में सब कुछ तै कर दिया जाए और हम पहले से ही उसकी भविश्य बानी कर सके क्या ऐसी कोई कुझी है जो आदमी को सफल होने की गारंटी दे सके काश आपनी इस कुंजी के बारे में जान सके और इसे इस्तिमाल करना जान सके मैं आपको बताऊँ ऐसी कुंजी उपलब्द है और मैंने इसे पाया भी है क्या आपको कभी इस बात पर हैरत हुई है कि दुनिया में इतने सारे लोग कड़ी महनत और इमानदारी से काम करते हैं लेकिन उन्हें जीवन में कुछ खास हासल नहीं हो पाता जबकि कुछ लोगों को बिना महनत किये ही बहुत कुछ उपलब्द हो जाता है यानि उनके हातों में कोई जादू है जी हाँ आपने कई लोगों को कहते भी सुना होगा वो जिस चीज को भी छूड़ेता है सोना हो जाता है क्या आपने कभी गौर किया है कि एक आदनी जो अपनी चीवन में काम्याब हुआ वो हमेशा सफलता के दिशा में ही प्रतनशील रहा जबकि असफल व्यक्ते हमेशा असफलता के दिशा में ही काम करता रहा ऐसा सिर्फ लक्षियों की बज़े से ही हुआ हमने से कुछ लोगों के सामने लक्षे होते हैं और वे उसी दिशा में काम करते हैं जब कि कुछ लोगों के सामने कोई लक्षे ही नहीं होता लक्षे साथ रखने वाले व्यक्ति सफल होते हैं क्योंकि उन्हें मालूम होता है कि किस दिश्या में आगे बढ़ना है। एक ऐसे जहाज के बारे में सोचिए जो बंदरगाह से बस चलने ही वाला है। अपनी यात्रा के पूरे नक्षे और पूरी योचना के साथ। जहाज के कैप्टिन और चालक दल के सरस्यों को ये अच्छी तरह मालूम है कि इसे तहां जाना है और कितना समय लगेगा। इस जहाज के सामने एक सपष्ट लक्ष है। और सपष्ट मैप रखने वाला जहाज दस हजार बार अभियानवे से नौ हजार नौ सो निन्यानवे बार अपने उसी लक्ष पर पहुँचेगा जहां के लिए ये रवाना हुआ था। यानि शत प्रतुशत लक्ष पर। अब इसी तरह के एक दूसरे जहाज के बारे में सोचिए। फर्क सिर्फ इतना है कि इस पर कोई कैप्टर नहीं है और ना ही कोई चालक सरस्य है। इस जहाज के सामने कोई लक्ष नहीं है, कोई उद्देश नहीं है। बस इंजन स्टार पर पहुँची नहीं सकता क्योंकि इसके सामने ना तो कोई लक्ष है और ना ही इसके साथ कोई मार्ग दर्शन। बिल्कुल यहीं बात मनुष्य पर भी लागू होती है। एक सेल्समैन का ही उधारन दीचे, आज दुनिया में कोशल सेल्समैन के व्यवसाय से बढ़कर काम सेल्समैन के जरूरत है और वे उसे बढ़ा चढ़ा कर पारिश्रमिक देने को तयान हैं। उनके लिए तरके की असीन संभाबनाएं हैं। लेकिन आपको ऐसे कुशल लोग कितने मिल पाते हैं। साथ चल सकें। ठीक उसी प्रकार आज पूरी अर्थे विवस्ता अपनी सबसे कमजोर कड़ी की हिफाज़त में धीमी पड़ गई है। इसलिए आज रोजी रोटी कमाना तो काफी आसान हो गया है। आज आज येविका के लिए या परिवार चलाने के लिए किसी खास बु लक्षे हम अपने लिए निर्धारित करना चाहते हैं। चलिए अब हम दुनिया के सबसे अश्यर जनक रहसे पर यानि जो कहानी मैं आपको सुनाना चाहता हूँ उस पर वापस चलें। जीवन में इस पच्छ लक्ष रखने वाले लोग क्यों सफल होते हैं। और लक्ष व वो सबहाग्य मिल जाएगा जो अरसे से आपको लुभाता रहा है। आप जो कुछ भी चाहते हैं वो सब आपके समक्ष साकार हो जाएगा और आप उन सभी चिन्ताओं, समस्याओं और परिस्थतियों से मुक्त हो जाएंगे जो अरसे से आपको घेरे हुए थी। शंकाएं और भै अकीद की चीजें हो जाएंगी सफलता और असफलता की कुझी क्या है मैं आपको बतलाता हूँ हम जैसा सोचते हैं वैसा ही बनते हैं मुझे एक बार फिर गुराने दीजे हम जैसा सोचते हैं वैसा ही बनते हैं पूरे टिहास में जो भी महान बुद्धिमान लोग हु मारकस एरियलिस्ट ने कहा था मनुष्य का जीवन वैसा ही बनता है जैसा उसके बैचार उसे बनाते हैं डिजरेली ने इसी बात को इस प्रकार कहा है कि ये जिए मनुष्य चाहे और प्रटेक्षा करे तो हर चीज उसे हासल हो सकती है बहुत लंबे और गहन चिंतन मनन के बाद मैं इस नतीजे पर पहुँचा हूँ कि एक निश्यत लक्षे वाला मनुष्य हर हाल में इसे पूरा करता है और अगर दृड इच्छा शक्ति हो तो इसकी राह में कोई औरचर नहीं तिक सकती राल्फ वाल्डो एमर्सन का कहना है कि एक आदमी वैसा ही बनता है जैसा वो पूरे दिन भर सोचता है विलियम जेम्स ने कहा था मेरी पीड़ी की सबसे बड़ी खोज यही है कि मनुष्य अपनी सोच और अपने विचारों में परिवर्तन लाकर अपने जीवन को भी बदल सकता है और उन्होंने ये भी कहा कि जरूरत सिर्फ इस बात की है कि हम अपने जीवन में वांचित चीजों को वास्तों में घटित हुआ मानने धीरे धीरे इस सोच का जीवन से ऐसा संपर्क स्थापित होता चला जाएगा कि बांचित चीजें वास्तों में यथार्त बन दरसल हमारी सोच, हमारी आदितों और भावनाओं से इस कदर गुच जाती है कि हमारा विश्वास साकार हो जाता है विल्यम जेम्स ने ये भी कहा था कि यदि आप किसी परिणाम विशेश के बारे में काफी ज्यादा सोचें तो आप नश्चत तोर पर उसे हासल भी कर लेंगे अगर आप अमीर बनने के इच्छा रखते हैं तो आप नश्चत तोर पर अमीर बन जाएंगे यदि आप विद्वान बनना चाहते हैं तो विद्वान बनेंगे इसी प्रकार ज़िए आप भला बनना चाहते हैं तो नश्रत तोर पर भले बन जाएंगे आपको सिर्फ ये करना है कि वस्तो विशेश या लक्ष के लिए वास्तवे कि छाशक्ते विक्सित करें और उस दोरान एक मात्र वही लक्ष आपके सामने हो ऐसा नहों कि एक ही समय सैक्णों अलग-अलग चीज़ों पर आपका ध्यान बटके आपको बाइबल का वो कथन याद होगा कि जो विश्वास करता है उसके लिए सब कुछ संभव है डॉक्षर नॉर्मन विशिन पीले ने कहा है कि पूरी स्रिश्टि के महानतम नियमों में से ये एक है कि अगर आपकी सोच नकारात्मुक हो तो नकारात्मक परिणाम ही आपके सामने आएंगे और यदि आप सकारात्मक सोचें तो जो भी आप करेंगी उसका नतीजा भी सकारात्मक होगा ये एक साधारन सी वास्विक्ता है जो सम्रिध्धी और सफलता के इस आश्चे रिजनक नियम का अधार है केवल चार शब्दों में कहा जाए तो विश्वास करो सफलता पाओ विलियम सेक्सपिर ने इसे इस तरह कहा है कि हमारी शंकाएं इतनी विश्वास घाधनी हैं कि वह हमें कोशिश करने से भी भैवीद कर देती हैं और हम उन सभी मौचों पर हार जाते हैं जहां हम जीत सकते थे जॉर्ज बरनाढ्य शौ का कहना है कि लोग अपनी हालत के लिए हमेशा अपनी परिस्थितियों को दोच देते हैं लेकिन मैं परिस्थितियों में विश्वास नहीं करता इस दुनिया में काम्याबी हासिल करने वाले लोग वे लोग हैं जिन्होंने काम की शुरुआत की और अपनी मन्चाही परिस्थितियां खुद बनाई ये वादविक्ता कितनी सुखत है और जिस किसी ने भी इस पर विश्वास किया है उसने सफलता हासल की है हम वही बनते हैं जिसके बारे में हम सोस नहीं इसलिए अगर हम किसी ठोस और सार्थक लक्ष के बारे में सोचें तो हम जरूर इसे हासल भी कर लेंगे दूसरी और वो आदमी जिसके सामने कोई लक्ष नहीं है जिसे नहीं मालूम कि उसे कहां जाना है और जो उसी वज़े से संशे, भय, चिंता और परिशानियों में घिरा है वो वैसा ही हो जाएगा जैसा कि वो सोच रहा है और अगर ऐसा है कि वो किसी भी चीज़ के बारे में नहीं सोच रहा है तो वो आदमी कुछ भी नहीं बन पाएगा आएए अब ये समझें कि ये सारा कुछ कैसे काम करता है क्यों हम वैसा ही बन जाते हैं जैसा कि हम सोचते हैं मैं आपको बताता हूँ कि ये सारा कुछ क्यों और कैसे होता है कल्पना कीजिए कि एक किसान के पा एहां जेलेजी जिये कि मनुष्यका मन भी जमीन के ही समान है, बलकि हम मानव मन की तुन्ह में ही जमीन का उधारन दे रहे हैं, जमीन की ही तरए मन को भी इस बाद से कोई मितलब नहीं है कि आप उसमें कैसे विचार बोते हैं, बस जो कुछ भी इसमें बोया जाएगा, वो इ उसी की फसल आपको वापस लोटाएगा। यही वास्तविक्ता लागू होती है सकारात्मक और नकारात्मक विचारों के साथ। यदि आप सकारात्मक विचार बोएंगे तो काम्याबी की फसल काटेंगे और यदि नकारात्मक विचार बोएंगे तो नाकामी ही हाथ लगेगी कल्पना कीजिए कि उस किसान के हाथ में दो तरह के बीज हैं एक तो किसी अनाज़् का और दूसरा किसी जहरी ले पौधागा। किसान जमीन में दो स्थानों पर दोनों बीजों को पौधेता है, वो उन स्थानों पर पानी देता है और उन की डिखभाल करता है। अब जमीन जो कुछ बोगा गया है उसे वापस लोटाती है दोनों बस जो भी हम इसमें डालेंगे वही ये हमें वापस लोटाएगा। आपको मालूम है कि मानव मस्तश्क आज इस धर्ती पर एक मात्र अंतिम महादेश है जिसका आज तक अन्वेशन नहीं हुआ है। इसमें हमारी कल्पना से भी परे सुक सम्रद्धी भरी पड़ी है। यदि हम सकारात्मक विचार डालें तो ये भारी सभलता और सुक सम्रद्धी हमें वापस लोटाएगा। आप कह सकते हैं कि यदि ये सही है तो लोग अपने मस्टश का अधिक इस्तेमाल क्यों नहीं करते। लोगों के पास इसका भी जवाब है। मस्तिशक, हमारी आत्मा, हमारा शरीर, हमारी आशाएं, हमारे सपने, हमारी आकांशाएं, हमारी बुद्धी, परिवार, बच्चों और दोस्तों का प्रेम, यहन तक की प्रकृति का उपहार, हवा, धूप और पानी भी। ये सभी अनमोल चीज़ें हमें निशलक मिली और दूसरी बात ये, कि मानव मन की शक्तियों का भरपूर उपयोग नहीं हुआ है, मन इतना शक्तिशाली है कि इसे जो भी काम सौपा जायक कर सकता है, लेकिन आम तोर पर हम बड़े और महत्पून कामों के बदले, छोटे मोटे कामों के लिए ही इसका इस्तेमाल करते हैं कई विश्व विद्यालेओं ने ये साबित कर दिया है, कि हम में से अधिकांच लोग अपनी ख्षमता का दस प्रतिशत ही इस्तेमाल करते हैं, हमारी शेश ख्षमता यूही अंचोई रह जाती है, अब आप फैसला कीजिए कि आपको क्या करना है, अपना लक्ष अपने मस् जश्क रूपी जमीन में बो दीजिए, ये आपके पूरे जीवन का सबसे महत्तोपून फैसला है, आप एक बेहत कामयाब सेल्समैन बनना चाहते हैं, कंपनी के कुशल और सक्रिय करमचारी के रूप में जगे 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 जाना चाहते हैं, आपको सिर्फ ये करना है किस ल जबाल ही नहीं है कैसा ना हो, आप समझ लीजिए कि ये प्रकृति के अन्य नियमों की तरह एक नियम है, जैसा सर आइसेक न्यूटन का गुरुत्वा कर्शन का नियम है, कि यदि आप किसी इमारत की छट से चलांग लगा दें, तो आप नीचे ही आएंगे, उपर नहीं ज हासिल कर दिया है, उन कामों के बारे में सोचिए और खुद को उन्हें करता हुआ भी देखिए जो लक्षर तक पहुँचने के बाद आपको करने हैं, आज हमारे समय के दोर कोई यदि आउशदियों का युग या अलसर और नर्वस ब्रेकडाउन का युग कहा जाए तो ग हकेर रहे हैं, ऐसा इसलिए हो रहा है क्योंकि उन्होंने महान प्राकरतिक नियमों को अपनाना नहीं सीखा, जो हमारे लिए बेहत कारगर और लाबकारी हैं, कृपिया अप साइट भी सुनिये, हमारे सोचने विचारने के तरीके में ही ये चमतका छुपा है, दरसल हर व्यक्ति अपनी समस्त सोच का ही योगफल होता है, वो स्वीकार करे या न करे, लेकिन वो आज जहां जिस स्थति में भी है, वो उसकी अपनी सोच का ही नतीजा है, हमें से हर एक को भविश में भी अपनी आज की सोच का ही प्रतिफल मिलने वाला है, क्योंकि आज कल यागले महीने यागले वर्ष, हमारी सोच की जो दिशा रहेगी, उसी से हमारा भविश या हमारा जीवन निर्धारित होगा, आपका मन मस्तश की ही आपके संपून व्यक् करीब 20 तन मिट्टी उठा रही थी और एक छोटा सा आदमी पहिया हातों में भामे मशीन को निर्धेशित कर रहा था, एकदम से मुझे लगा कि इस मशीन की तुलना मानव मस्तश के से की जा सकती है, और विशाल उर्जा के स्रोत इस मस्तश के रूपी मशीन का नियंतरन हम और इसकी ताकत किसी खास उद्देश के लिए लगाएंगे, ये दोनों विकल्प आपके उपर हैं, क्योंकि आप ड्राइविंग सीट पर बैठे हैं और मशीन का नियंतरन आपके हातों में है, अब देखाना आपने, कि हमें सफलता प्रदान करने वाला नियम भी एक दोध हरी तलवार की तरह है, हमें अपनी सोच, अपने विचारों पर नियंदरन रखना चाहिए, विचारों का ये नियम जहां एक और आदमी को सफलता, सुक और सम्रिद्ध की और ले जाता है, उसे जीवन में वे खुशियां उपलब्द कराता है, जिनका उसमें अपने और अश्चर जनक रहसे, अब सवाल ये है कि मैं इसे अश्चर जनक क्यों कहूं और रहसे भी क्यों कहूं, वास्ताओं में ये कोई रहसे तो बिल्कुल नहीं है, पहले पहल किसी बुद्धिमान व्यक्ति ने इस प्राकरतिक नियम की सच्चाई प्रमानिक की थी, और बात में पूरी बाइबल में बार बार इसका जिक्र हुआ है, लेकिन बहुत थोड़े लोगों ने इसे समझा और सीखा है, यही कारण है कि ये लोगों के लिए अश्चर जनक है और इसी वज़े से ये रहसे भी बना रहा है, मेरा विश्वास है कि यदि आप अपने शहर की गलियो में जाएं और एक एक कर हर व्यक्ति से पूछें के सभलता का रहसे क्या है, तो आपको महीने भर की कोशिश के बाद ऐसा एक भी आद्वी नहीं मिलेगा जो आपको ये बता सके, आज जो कुछ हमने जाना है, वो हमारे लिए वास्ताओं में अक्कंत मूलेवान है, यही हम समझ कर इसे जीवन में लागू भी कर सकें, यह न सिर्फ हमारे लिए बलके हम से जुड़े और हमारे आसपास के हर व्यक्ति के लिए महत्पून है, जीवन को नीरस और उबाओ नहीं बलके एक उतेजना पून अभियान होना चाहिए, आदमी को अपने जंदगी पूरी जं पारत का व्यक्षान सुना था, उन्होंने अंत में जो कुछ कहा उसे मैं कभी भूला नहीं पाया, उन्होंने कुछ इस तरह कहा था, कि अपने व्यवसाइ में मैंने कई बातें जानी, एक तो ये, कि लोग مूल रूप से भले होते हैं, और ये भी कि हम सभी कहीं से आएं है और हमें कहीं जाना है इसलिए इस धर्थी पर बीच का समय हमें एक रुमान्चक अभियान की तरह बिताना है स्विस्ट के रचाईता ने कहीं पहुंचने के लिए कोई सीली नहीं बनाई है लेकिन उस महान शिक्षत ने उस रचाईता ने समय समय पर इस रहसे का उधगाटन किया है कि तुम जैसा विश्वास करोगे वो तुम्हारे समक्ष सत्य बन कर अब तरह थोगा मैं आपको परीक्षा का एक मौका देना चाहता हूँ यह परीक्षा 30 दिनों तक चलेगी जो मनुष्य पर भी उतनी ही सक्चाई से लागू होते हैं जितनी की स्रिश्टी की अन्य वस्तूओं पर इन नीमों में से एक है कि प्रतेक्रिया की बिलकुल समान और विपरीत प्रतेक्रिया होती है यदि हम अपने आप पर इसे लागू करें तो इसका मतलब है कि हम मूले चुकाए बिना कुछ भी हासिल नहीं कर सकते तीस दिनों के आपके प्रयोग का नतीजा बिलकुल उसी अनुपात में होका जिस अनुपात में आपने प्रयास किया होका एक डॉक्टर बने के लिए आपको कई वर्षों तक कटिन परिश्चम और अध्यन करने का मूले चुकाना होका उसी तरह औरों को समझाने या सहमत कराने में या विक्री के व्यवसाय में भी हमारी सफलता इस बात पर निर्भर करेगी कि चीजों को बेच सकने की या विचारों को दूसरों तक पहुँचाने की या सुईकरित कराने की भी हमारी क्षमता कितनी है लेकिन औरों को बहतर जीवन पाने का तरीका समझाने में हमारी सफलता इस बात पर निर्भर करती है कि हम अपने प्रयास में कितना मूले चुकाते हैं और हमें ये मूले चुकाने को तैयार भी रहना चाहिए अब सवाल है कि ये मूले है क्या इसमें कई बाते हैं पहली तो ये कि हमें बाउधिक रूप से और भावनात्मक रूप से ये समझ लेना चाहिए कि हम जैसा सोचते हैं बिलकुल वैसा ही बनते भी हैं इसलिए अपने जीवन को नियंतरत करने के लिए हमें अपने विचारों को नियंतरत करना होगा यानि हमें अच्छी तरह समझ कि जैसा हम बोएंगे वैसा ही काटेंगे दूसरी बात हमें अपने मन से सभी अडचनों और बेडियों को काट फेकना होगा और ये सोचकर काम को अधिकतम आगे बढ़ाना होगा कि यही काम हमारे लिए दैवी रूप से निरधारित है यानि ये समझना होगा कि सभी सीमा र समस्या पर सकारात्मक रूप से सोचने के लिए खुद को प्रिरित करने में पूरी क्षमता और साहस का इस्तेमाल करना होगा और साथ ही अपने लिए एक निश्चित और पश्च्ट लक्ष निरधारित करने के लिए भी अपने मस्तिश को लक्ष के बारे में सभी संभव को आपको हरा भी सकती है जब आपको लक्षे की और ले जाने वाला मार्ग सपस्ट दिखे तो बिलकुल ततपरता से फैसला लेते हुए काम करना होगा और अपने आपको लगातार इस तत्थ से अवगत कराते रहना होगा कि आप अपनी उपलब्धियों के खेतर के बीच और बी पड़ी हैं आएए हम उन महत्वपून बिंदूओं को दोहराने जो एक खुबसूरत जीवन बिताने के मूली के तौर पर हमें चुकाना है पहला हम वैसा ही बनेंगे जैसा हम सोच ने हैं दूसरा कल्पना शब्द का महत्व समझे और अपने मस्तिश को उची उड़ान भर ने दें तीसरी बात साहस हर दिन अपने लक्षे पर एकागर चित हो और चौती बात जो भी कमाएं उसका दस प्रतुशत बचाएं साथ ही ये भी याद रखें कि कोई भी विचार तब तक वियर्थ है जब तक हम उसे कार्यान वित नहीं करते हैं और अब मैं 30 दिनों के पर आप कुछ भी खोने नहीं जा रहे हैं बलकि मुम्किन हैं कि आप सब कुछ पा सकते हैं दो बाते हम सब पर लागू होती हैं हम सब कुछ न कुछ चाहते हैं और हम सब किसी न किसी चीज से भैभीत रहते हैं मैं चाहूंगा कि आप एक कार्ट पर लिखें कि वो क्या चीज ह जिसे आप सबसे ज़्यादा चाहते हैं। एक मात्र और सपश्ट लक्ष है। आप अपना ये कार्ड किसी और को मत दिखाईए बल्कि उसे अपने पास रखिए। ताकि आप दिन भर में कई बारे से देख सकें। इस पर लिखे गए लक्ष के बारे में हर सुबह नीन से जागने पर प्रफुलत और शांत चित्र से सोचिए। दिन भर में जितनी बार मौका मिले इस कार्ड को देखिए और रात में सोने जाने से पहली भी देखिए। कार्ड को देखते समय ये बात याद रखें कि आप वैसे ही बनते हैं जैसा आप सोचते हैं और चूँके अभी आप अपने लक्ष के बारे में सोच रहे हैं इसलिए ये समझे कि बहुत जल्दी ही आप इस लक्ष को हासिल कर लेंगे। दरसल जिस पल आपने अपने इच्छा कार्ड पर लिखी और उसके बारे में सोचना शुरू किया उसी पल से वो लक्ष आपका हो किया। जब आप काम से बाहर निकलते हैं तो आस-पास पहले प्रचुर्ता की और देखिए। इस तरह की प्रचुर्ता पर आपका भी उतना ही अधिकार है जितना औरों का है। यदि आप चाहें और प्रयत्न करें तो ये प्रचुर्ता आपकी हो सकती है। अब हम थोड़े मुश्किल हिस्से की तरफ आते हैं। मुश्किल इसलिए कि इसके अनुसार आपको कुछ नई आदतें विक्सित करनी होंगी और नई आदतें आसानी से नहीं बनती हैं। लेकिन अगर एक बार पढ़ जाएं तो फिर जीवन भर आपके साथ बनी रहती हैं जिस चीज से भी आपको भै लगता हो उसके बारे में सोचना बंग कर दीजिए। हर बार जब कोई भैनक और नकारात्मक विचार आपके मन में आएं तो उसकी जगे पर अपने सकारात्मक और महतपून लक्षे का विचार उसकी सजीव कल्पना मन में ले आईए। इस दोर कि आप इसी प्रतिशक वाले वर्ग में अपनी जगे बनाएं। इन 30 दिनों के लिए आपके मस्टिश का नियंतरन पूरी तरह आपके हाथों में होना चाहिए इस दोरान दिमाग को वही सोचना होगा जिसकी अनुमती आप दें। 30 दिनों की इस परीक्षन अवरी के दोरा हर दिन आप उससे भी ज्यादा काम करें जितना आपको करना है। इसके अलावा एक उतसाही सकारात्मक रुख बनाए रखने के लिए पहले से भी ज्यादा कोशिश करें। ये सारा कुछ ये ध्यान रखते हुए करें कि जीवन में आपको उसी अनुपात में कुछ मिलेगा जिस अनुपात में आप लगाएंगे। जिस खषण आप किसी लक्ष की दिशा में काम करने का फैसला करते हैं उसी खषण आप एक सफल गर्फी बढ़ जाते हैं। क्योंकि आप उसी खषण ऐसे सफल लोगों की शरणी में आ जाते हैं जिनें मालूम है कि वे किधर जा रह हैं इसका मतलब है कि लक्ष निधारित करने के साथ ही आप प्लत्येक सौ में से 6 के 5 लोगों में आके। लक्ष किस तरह हासल किया जाए इस चिंता में अपने आपको बहुत ज्यादा मत उलजाईए। इसे पूरी तरह उस शक्ते पर छोड़ दीजिए जो आप से ज्यादा समर्थ है। आपको सिर्फ ये मालूम करना है कि आप किधर जा रही हैं किस दिशा में जा रही हैं। बाकी के सारे प्रशने जैसे जैसे सामने आएंगे उनका जवाब भी खुद बखुद मिलता जाएका। आप धर्मो पदेश के ये शब्द याद रखिए और उन्हें पर पाता है जो ढूरता है उसे प्राप्त होता है और जो दस तक देता है उसके लिए द्वार खुलता है। ये शब्द जितने सहज हैं उतने ही चमतकारी भी। दरसल ये सिध्धान्त इतना सरल है कि हमारे कटिन शब्दों में उलचकर इसे समझना शायद ज्यादा मुश्किल होगा बसाद के लिए जरूरी है कि इन 30 दिनों के दौरान आपके सामने इस पश्च लक्षे हो और उसे पूरा करने का विश्वास भी। चाहे आप किसी भी पेशे से जुने हों इन 30 दिनों के दौरान अपना सर्वोत्तम प्रदर्शन करें जैसा अब तक आपने पहले कभ लिकाला अपनी पुस्तत वेक अप एंड लिव में इस बारे में उन्होंने लिखा है उनका पूरा चिंतन मनन और दर्शन जैसे इन शब्दों में समा गिया है इस तरह काम करो मनों असफल होना संबब है दरुती ने अपनी परीक्षन अवधी पूरी इमानदारी और विश पर तैयार न कर लें आप आएंगे कि द्रड लगन शील होने की वज़े से आप में विश्वास भी जलक रहा है कहा जा सकता है कि द्रड लगन विश्वास का ही दूसरा नाम है यदि आपको विश्वास नहीं है तो आप कभी भी लगन से काम नहीं कर सकते यदि तीस दिनों के परीक्ष़ों के दौरान आप असफल हो जाएं यानि नकारात्मक विचारों से पराजित हो जाएं तो फिर से शुरुआत करें धीरे धीरे आपकी नई आदत बन जाएगी और आप अपने आपको उन गिने चुने लोगों में पाएंगे जिनके सामने कुछ भी असंभब न पूछो और वो तुम्हें मिलेगा धूडो और तुम उसे निश्चत पाओके दस तक दो और द्वार तुम्हारे दिये खुलेगा परीक्ष़न के दौरान अपने खाली समय में प्रेरक पोस्तके पढ़ें या आपके लिए काफी उपयोगी रहेंगी जीवन में कभी भी को जन्म देती है और भे जीवन को तूड़ देता है याद रखें कि आपको अपना लक्ष अपने सामने बिल्कुल स्पच्च रखना है बाकी सारी चीजें खुद बखुद तय होती चली जाएंगी ये भी ध्यान रखें कि आप हमेशा शान्त और प्रसन नचित बने रहें कि इसी भी छोटी मोटी बात को इजाज़त ना दें कि वो आपको परिशान या खिन करें और मार्क से हटा दें हो सकता है कि परीक्षण को कठें जानकर कोई कहे कि मैं इसकी चिंता क्यों करूं देखिए जीवन में कोई भी असफल होना नहीं चाहता कोई भी अद्गचरा रह और निराशा से भरा हो इसलिए आपको हमेशा याद रखना है कि आप जो बोएंगे वही काटेंगे अगर आप नकारात्मक विचारों की फसल बोते हैं तो आप नकारात्मक सोच से भी भरे रहेंगे और यबी सकारात्मक विचार बोते हैं तो आपका जीवन प्रसंद में और अब एक बात और लोग हैं जो बिना कोई परिश्रम किये बिना कोई कीमत चुकाए मुफ्त में ही बहुत कुछ पाना चाहते हैं और ऐसे लोग जीवन में असफल रहते हैं यहां जायज और सार्थक ढंग से पैसा कमाने का सर्वोत्तम तरीका है कि लोगों को उपयोगी और आवश्यक वस्तु सफलता कभी भी पैसा कमाने का परिणाम नहीं है बलकि इसके विपरीट सफलता के परिणाम स्वरूप ही हम पैसा कमा पाते हैं और सफलता हमें उसी अनुपात में हासिल होगी जिस अनुपात में हम परिश्रम करेंगे लोगों को अपनी सेवाय उपलब्द कराएंगे अध उस आदमी की कहानी का उधारन ही बनेगा जो अमीठी के पास बैट गया और कहने लगा के पहले मुझे आंच दो तब मैं लकणिया डालूगा। सपनों और उन्हें साकार करनी की इच्छा से जोड़ें। आप ऐसा करके देखें। और फिर देखिए कि आपके पास कितनी प्रचुर संपत्य और सम्रिद्धी आती है। सम्रिद्धी भी परस्पर विनिमय के नियम पर ही आधारित है। कोई भी व्यक्ति जो सम्रिद्धी के समान और विपरीत प्रतिक्रिया होती है तीस दिन की परीक्षन अवदी से एक एक दिन करके गुजरते हुए हमेशा ध्यान में रखिए कि आपकी सफलता हमेशा उस सेवा के परिमान और गुणवत्ता से मापी जाएगी जो आपने लोगों को उपलब्द कराई है और पैसा सिर्फ इस सेवा को मापने का एक पैमाना है कोई भी व्यक्ति तब तक संब्रद नहीं बन सकता जब तक वो औरों को संब्रद ना करे इस नियम में कोई अपवाद नहीं है एक बार यदि ये नियम अच्छी तरह समझ लिया जाए तो कोई भी व्यक्ति अपना भाग्य स्वेम बतला सकता है यदि वो और अधिक चाहता है तो उसे लोगों को और अधिक सेवा उपलब्द करानी होगी और यदि वो और कम की चाहत रखता है तो उसे सेवा के परिमान में भी कमी करनी होगी यहीं वो मूले है जिसे आपको अपनी इच्छा और जरूरतों के लिए चुकाना होगा जबी आप सोचते हैं कि आप औरों को दरकिनार कर स्वेम को सम्रिद कर लेंगे तो यह आपकी भूल है इससे आप स्वेम को ही दरकिनार कर लेंगे यह बिल्कुल सांस लेने और छोड़ने की तरह जैसा सच है कि आप जितना कुछ देंगे उतना ही आपको वापस मिलेगा आप इस नियम को पलट सकते हैं ऐसा कभी भूल कर भी मत सोचिएगा क्योंकि यह असंभव है एक जाने माने मनों चिकित सक में सफलता पाने के लिए छे सूत्री उपाय बताएं हैं पहला एक निश्चत लक्ष नरधारित करें दूसरा अपने को कम आकने वाली नकारात्मक सोच को त्याग दें तीसरा उन सभी कारणों पर विचार करना बंद कर दें जो आशंका जतलाते हैं कि आप सफल नहीं हो सकते इसके स्थान पर उन कारणों के बारे में सोचें जो आपको सफल होने का विश्वास दिलाते हैं अगर नकारात्मक विचार ही आप पर हावी हैं तो अपने बच्पन के दिनों तक पीछे लौड कर उन कारणों को ढून निकालने की कोशिश करें जिनकी वज़े से पहले पहल ये बात आपके मन में बैठ गई कि आप सफल नहीं हो सकते किसी ऐसे व्यक्ति का वरनन लिखकर जिसे आप आदर्ष रूप में अपनाना चाहते हैं अपने विशय में अपनी धारणा को बदलें आपने जिस आदर्ष सफल व्यक्ति का अनुसरन करने का फैसला किया है उसकी जगह पर स्वयम को रख कर सोचें और उसका अभिनाय करें मानव सभ्यता के ग्यात इतिहास की शुरुवाद से ही विशय शक्ति लोगों ने जो कुछ कहा है उसको अपनाने की कोशिश करें आप जैसा बनना चाहते हैं वैसा बनने की खीमत चुपाएं ये काम निश्यत रूप से उतना मुश्किल नहीं है जितना की एक असफल नाकाम व्यक्ति के रूप में जीवन चीना तीस दिनों का परीक्षन पूरा करें इसे दोहराएं और फिर दोहराएं हर बार ये आदतें आपके भीतर आत्मसाथ होती चाहेंगी ज्यादा से ज्यादा और एक दिन ऐसा भी आएगा जब आप आश्यरे करेंगे कि आप किसी और धंग से कैसे जीवन गतीत कर रहे थे इस नए धंग से जीवन चीएं और प्रचुरता का द्वार आपके समक्ष खुल जाएगा और चानों और से सुख सम्रद्ध की ऐसी बर्शा होगी जिसके बारे में कभी आपने सपने में भी नहीं सोचा होगा पैसा भरपूर मिलेगा लेकिन इससे भी ज्यादा महत्वपून है कि आपको शान्ती मिले और ये नियम अपना कर आप उन किने चुने लोगों में शामिल हो जाएंगे जो शान्त आनंद पून और सफल जीवन रतीत कर रहे हैं आज से ही आरंब कीजिए याद रखिए खोने के लिए आपके पास कुछ नहीं है जोकि पाने के लिए एक बिलकुल नया जीवन आपके सम्मुक है